Hello friends, welcome in TECHNO BHAIJAAN YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो के अंदर हम HaiFit App को देखेंगे, इसकी settings देखेंगे, इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे हमारी वॉच से कनेक्ट करना है, सारी चीज़ें हम इस app के बारे में इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो फ्रेंड्स, पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर लीजिए। और फ्रेंड्स, बहुत सारे हमारे दोस्त पूछते रहते हैं कि सर कितने की प्राइस है, सर कैसे ख़रीदना है, कहाँ से ख़रीदना है, लिंक नहीं दिए, तो उनकी प्रॉब्लम अब सॉल्व हो चुकी है। आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर मैंने व्हाट्सएप चैनल की लिंक दिया हूँ, वहाँ पर क्लिक कर लीजिए और फॉलो कर लीजिए। जो भी प्रोडक्ट के रिव्यू हम करते हैं वो सारी प्रोडक्ट के प्राइस वगैरह सब वहाँ पर आपको टोटल दिख जाएंगी, वहाँ से आप चाहे तो बाय भी कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, इस app को देख लेते हैं, इसकी settings वगैरह देख लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, हमें करना क्या है कि हमें हमारे गूगल प्ले के अंदर चले जाना है और यहाँ पर जाकर प्ले स्टोर में जाने के बाद हमें यहाँ पर सर्च करना है H H A I F I T fit और इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको एच का सिंबल यहाँ पर नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर ओपन आ रहा है, ये इसलिए ओपन आ रहा है क्योंकि मैं ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद फिर हमें हमारी स्मार्ट वॉच को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद हमें ब्लूटूथ से इसे कनेक्ट करना है, तो ब्लूटूथ को ऑन करना है। यहाँ से डिटेल्स में चले जाना है हमें और यहाँ से इसको सर्च करना है। Ultra 9 यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो चुका है। Ultra 9 इस स्मार्ट वॉच का नाम है। चलिए बैक करते हैं और दूसरा हमें काम ये करना है कि हमारा लोकेशन ऑन कर देना है हमें। और अब हमें हमारी फ्रेंड्स हमारी app को ओपन कर देना है। यहाँ पर देखिए HaiFit यहाँ पर नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक करना है हमें। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप देखेंगे कि यहाँ पर रजिस्टर now guest आ रहा है, तो हम गेस्ट पे क्लिक करेंगे। गेस्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए हम इस तरीके से इसके अंदर आ जाएंगे। और सबसे पहले आपको यहाँ पर हेल्थ नज़र आ रहा है, तो यहाँ पर आप कितने स्टेप आप चले, कितना कैलोरीज आपने बर्न किया, आपका हार्ट रेट वगैरह, ब्लड प्रेशर, ऑक्सीजन लेवल सब यहाँ पर दिखाएगा। हालांकि ये ठीक से काम नहीं करता है, इसके सेंसर ठीक से ये काम नहीं करते, ठीक है। तो आपको यहाँ पर सब चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। दूसरा इसमें स्पोर्ट्स दिया हुआ है, स्पोर्ट्स पे आप देखेंगे तो यहाँ पर कौन-कौन से स्पोर्ट्स आप चला सकते हैं, आप कितना चल रहे हैं, वॉकिंग यहाँ पर दिया गया है और माउंटेन क्लाइंबिंग आप कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप सारी चीज़ों के चीज़ें यहाँ पर से एडजस्ट कर सकते हैं। आखिरी पे हम देखें यहाँ पर तो माई दिख रहा है, तो माई पे आप यहाँ पर आपका फ़ोटो सेट कर सकते हैं, आपका नाम और आपका गोल, आप रोज़ाना कितने कदम चलना चाहते हैं, कितनी कैलोरीज बर्न करना चाहते हैं। यहाँ पर सेटिंग पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी परमिशन वगैरह आप यहाँ पर उसको दे सकते हैं। इंस्ट्रक्शन फॉर यूजिंग है और चेक the update, यहाँ पर जो app के अपडेट आपको देखने को मिलेंगे। और लॉग आउट करने के बाद आप इससे डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट हमें फ्रेंड्स देखना है, यहाँ पर डिवाइस दिया गया है, ये सबसे मेन है, तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको प्लस का निशान नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक करना है हमें और यहाँ पर स्कैनिंग हो रहा है, थोड़ा वेट करना है। देखिए यहाँ पर आ गया Ultra 9, इस पर क्लिक करना है।
और फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कि हमारी स्मार्ट वॉच कनेक्टेड हो चुकी है और यहाँ पर देखिए थोड़े चेंजेस हो गए, नए ऑप्शन यहाँ पर खुल गए। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं कि हमारी स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो चुकी है हमारे मोबाइल से। तो चलिए ये app के और भी कुछ नए ऑप्शन यहाँ पर खुल के आ चुके हैं। तो ऊपर आप देख रहे हैं कि स्मार्ट वॉच का आपको लोगो नज़र आ रहा है, नीचे Ultra 9 लिखा हुआ है, कनेक्टेड है और बैटरी का लोगो यहाँ पर नज़र आ रहा है। सबसे पहला जो फंक्शन यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है फ्रेंड वो है डायल। डायल पे हम क्लिक करें तो यहाँ पर देखिए चार डायल आपको नज़र आ रहे हैं, जो आप सिर्फ ऐसे वन टाइम क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर अभी ये डायल है तो मैं इस पर क्लिक किया हूँ तो देखिए यहाँ फ़ौरन चेंज हो गया है, फिर मुझे ये चेंज करना है, फिर ये चेंज हो गया है और चौथा ये है। तो ये कस्टमाइज़ हमने अभी की है, ठीक है, तो वो है। चलिए इसमें कैसे कस्ट आपको आप आपका वॉलपेपर सेट कर सकते हैं, तो मोर पे क्लिक करना है। मोर पे क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको बहुत सारे वॉच फेसेस यहाँ पर देखने को मिलेंगे, अलग अलग नाम के, अलग अलग कैटेगरी के। लेकिन आपको सबसे आखिर में चले जाना है और यहाँ पर लिखा है होल, इस पर क्लिक करेंगे तो टोटल एक ही साथ में आपको सब नज़र आ जाएंगे। तो आपको जो भी वॉच फेस यहाँ पर पसंद आता है आप उसको सेट कर सकते हैं। तो देखिए बहुत सारे तकरीबन तकरीबन 140 150 वॉच फेसेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। चलिए एक मैं आपको सेट करके बता देता हूँ। फ्रेंड्स ये ऑरेंज वाला हम ले लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इंस्टॉल पे हमें क्लिक करना है और हमें अब वेट करना है। देखिए अपग्रेड मोड आ रहा है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर प्रोसेसिंग शुरू हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स हमारा वॉच फेस सेट हो चुका है। तो इस तरीके से बहुत ही इजीली आप यहाँ से वॉच फेसेस आपके सेट कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स मैंने इसमें बहुत सारा ढूंढा हूँ, लेकिन यहाँ पर कहीं पर भी मुझे कस्टमाइज वॉच फेस नहीं मिला है। हो सकता है जब app अपग्रेड होंगी तो वहाँ पर ये फंक्शन आपको देखने को मिल जाए। तो चलिए बैक करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर देख रहे हैं मैसेज रिमाइंडर आपको नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर मैसेज रिमाइंडर पे हम करें तो देखिए कॉल रिमाइंडर है, एसएमएस रिमाइंडर है और मैसेज रिमाइंडर है। तो आप इनको ऑन कर ऑन कर देंगे तो आपको बार बार ये रिमाइंड करते रहें, कोई मैसेज आपको आया, कॉल आपके रह गए, सब चीज़ें आपको रिमाइंड करती रहेंगी स्मार्ट वॉच। नेक्स्ट देखिए अलार्म क्लॉक है, इस पर क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर नीचे देखिए ऐड एन अलार्म क्लॉक, तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे आप तो यहाँ पर से आपको आपका टाइमिंग सेट करके आप क्लॉक सेट कर सकते हैं। फाइंड डिवाइस, इस पर क्लिक करेंगे आप तो अगर आपकी स्मार्ट वॉच नहीं दिख रही है तो यहाँ पर ये शेकिंग करेंगी और वाइब्रेशन इसके अंदर होगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी स्मार्ट वॉच कहाँ पर है। स्मार्ट शॉट यहाँ पर हम क्लिक करें तो फ्रेंड्स यहाँ से अब आप कैमरा हैंडल कर सकते हैं इसका। तो देखिए यहाँ पर जो स्मार्ट वॉच को हमको यहाँ पर सिर्फ टच करना है तो ये फ़ोटो इसने ले लिया है, नीचे दिखेगा। देखिए यहाँ पर मैं इसको यहाँ रख देता हूँ, इसका फ़ोटो लेना है, यहाँ पर सिर्फ मुझे टच करना है।
देखिए फ्रेंड्स नीचे दिख रहा है फ़ोटो हमने ले चुके हैं। ये देखिए फ़ोटो यहाँ पर, देखिए अभी जो फ़ोटो हमने लिया है ये फ़ोटो आ चुका है। इसको जूम भी कर सकते हैं हम यहाँ से, ठीक है। तो इस तरीके से फ़ोटो वगैरह आप यहाँ से में से ले सकते हैं। चलिए बैक करते हैं। तो स्मार्ट शॉट हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पर है डू नॉट डिस्टर्ब मोड, इस पर क्लिक करेंगे, इसको ऑन कर देंगे तो सारे कनेक्शन आपके यहाँ से टूट जाएंगे। और नेक्स्ट है अदर settings, तो इस पर क्लिक करेंगे हम। तो देखिए यहाँ पर remind of reaching standard after receiving achieving the exercise goal, ये अदर सेटिंग यहाँ पर दे रहा है कि जैसे आप आपका गोल कंप्लीट कर लेंगे, फॉर एग्जांपल आपने 8000 कदम का स्टेप्स का रखा है, वो जैसे हो जाएगा तो ये आपको रिमाइंड करेंगे म्यूज़िक बजा के कि आपने आज का गोल अचीव कर लिया, ऐसा वो बताएगा, ठीक है। वॉच वर्जन अपडेट यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये आप देख रहे हैं कि वॉच को अपडेट आप यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर दे रहा है कि power less than 50% can not be upgraded, यानी आपको इसके ऊपर पावर रखना पड़ेगा क्योंकि पावर ज़्यादा लगता है अपग्रेड होने के लिए। और नीचे फ्रेंड्स लास्ट में हम देखें तो रिमूव आवर डिवाइस, तो इस डिवाइस को आप यहाँ से क्लिक करके इसको डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा सिंपल app है इसकी, बहुत ज़्यादा फंक्शन मुझको इसमें नहीं लगे, सिंपल वॉच है और सिंपल फंक्शन इसमें सारे दिए गए, app भी काफ़ी सिंपल है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूँ कि app में क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे इसको यूज़ करना है, सारी चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा, हेल्पफुल होगा आपके लिए। और ये app जिसका नाम है हाई फिट, ये आपको समझ में आ चुकी होंगी। तो फ्रेंड्स इसी तरीके के वीडियोस पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए। Thank you for watching this video, thank you.